सफ़र के लिए खाना बनाना हो या बच्चों के लिए टिफ़िन के लिए टेस्टी सा टिफ़िन बनाना हो। Hello friends, welcome back to my channel magical cooking with poonam में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के अपनी इस वीडियो में आलू की सिंपल सी सब्जी और पराठे बनाएंगे, तो चलिए देखते हैं। और ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल होगा। ये हम सफ़र के लिए अगर कहीं जा रहे हैं तो उसमें हम ये आलू की सब्जी जो कि ख़राब नहीं होती, बिना लहसुन प्याज के हमने बनाई है, और ये पराठे हम ले जा सकते हैं और बच्चों के टिफ़िन के लिए भी ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर मैंने ये चार बड़े आलू ले लिए हैं, आप कोई भी आलू ले सकते हैं, आपके पास जो भी अवेलेबल हो। इनको सबसे पहले हम छील लेंगे अच्छे से। आलूओं को छील करके और पतला पतला हमें इनको कट कर लेना है और बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, एक मीडियम थिकनेस का हमें ये आलू छील करके और काट करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने बीच में कट लगा दिया है और अब मैं दिखाती हूँ हमने कितना पतला पतला ये आलू काट करके तैयार करना है। तो इस तरह से देखिए, ना बहुत मोटे ना बहुत पतले हम ये आलू काट करके इस तरह से तैयार करेंगे। तो इसी तरह से हम अपने सारे आलू छील करके और तैयार कर लेते हैं। इतने ही पतले हमें इन आलूओं को रखना है, बहुत मोटा नहीं करना है। तो यहाँ पर मैंने चारों आलू छील लिए हैं, उनको अच्छे से धो लिया है। आलूओं में बहुत स्टार्च होता है, इसलिए हमें अच्छे से छील करके दो तीन वो पानी इनको धो लेना चाहिए, तभी इसका सारा स्टार्च निकल पाता है। तो चलिए हम ये टेस्टी सी सब्जी बनाते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई रख ली है, मैंने लोहे की कढ़ाई ली है। लोहे की कढ़ाई में कोई भी खाना बनाओ बहुत टेस्टी बनता है। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच डाल दी है इसमें सरसों का तेल। हमारे यहाँ सरसों का तेल यूज़ होता है, आप जो भी कुकिंग ऑयल यूज़ करें वो डाल सकते हैं। इसमें थोड़ा मैंने डाल दिया है जीरा। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद थोड़ा सा जीरा डालने के बाद, और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आलू। जो हमने ये आलू काट करके अच्छे से धो करके रखे हैं, ये आलूओं को हम इसमें डाल सकते हैं। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करें तो इस जीरे के साथ यहाँ पर थोड़ी मिर्ची भी डाल सकते हैं, लेकिन क्योंकि मैं ये बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मैंने इसमें मिर्ची का यूज़ नहीं किया है। तो यहाँ पर आलू मैंने डाल दिया है तेल में और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो गैस का फ्लेम यहाँ पर हम लो टू मीडियम रखेंगे और यहीं पर हम यहाँ पर डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी, बहुत थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, और क्योंकि इसमें तेल हमने डाला है, और यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा सा नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आपको नमक चाहिए उतना आप नमक इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। और गैस का फ्लेम थोड़ी देर लो करके हम इसको ढक करके थोड़े टाइम के लिए अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि हमने आलू बहुत ज़्यादा मोटे नहीं कट किए हैं तो ये बहुत जल्दी ही पक करके सॉफ्ट हो जाएंगे। तो थोड़े थोड़े टाइम में देखिए हम आलूओं को इस तरह से चलाते रहेंगे और बीच बीच में चेक करते रहेंगे कि आलू हमारा पक गया है कि नहीं। तो ये देखिए, ये नाइन्टी परसेंट हमारा आलू अच्छे से पक गया है और अब हम इसको ढकेंगे नहीं, अब हम इसको खुले में ही इस तरह से पकाएंगे। बहुत ज़्यादा अगर हम आलू को ढक कर पका लेंगे तो बिल्कुल हलवा जैसा बन जाएगा। यहाँ पर मैंने डाल दी थोड़ी सी कस्तूरी मेथी और खूब सारा हरा धनिया, जिससे कि इस सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा। इसके अलावा हम इसमें बहुत ज़्यादा कुछ ऐड नहीं करेंगे, कोई मसाले नहीं डालेंगे और ना लहसुन ना प्याज, किसी चीज़ का हमने इसमें यूज़ नहीं किया है। तो अगर आप सफ़र के लिए भी ये सब्ज़ी बना रहे हैं तो ये सब्ज़ी एक दिन पूरा आपकी ख़राब नहीं होगी। तो इस तरह से देखिए हमने गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई किया है और इसमें हम आलूओं को थोड़ा क्रिस्पी कर लेंगे और लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा कश्मीरी पाउडर डालेंगे। कश्मीरी रेड चिली पाउडर मैंने डाला है यहाँ पर, जो कि इस सब्ज़ी को एक अच्छा सा कलर देगा। इसे तीखापन नहीं आता है, बहुत अच्छा कलर आ जाता है सब्ज़ी का। तो लगभग हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है, लेकिन क्योंकि हमने इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा डाला था इसलिए हम अब इस सब्ज़ी में से तेल को निकाल लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से सब्ज़ी को हम एक किनारे लगा देंगे और उसके दूसरी तरफ हम स्पैचुला खड़ा कर देंगे, जिससे कि थोड़ी देर में ही आप देखेंगे सब्जी में जितना भी एक्स्ट्रा तेल होगा वो निकल करके आपके बर्तन में आ जाएगा। ये बहुत ही एक अच्छी ट्रिक है, अगर आप कभी भी सब्जी में तेल ज़्यादा हो जाए और सूखी सब्जी बना रहे हैं, इस तरह से आप देखिए इतना सारा तेल इस सब्जी में से निकला है। तो इस तरह से आप कभी भी सब्जी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो हमारी सब्जी का कलर टेक्सचर बहुत ही सुंदर आया है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है क्योंकि हमने इसमें कसूरी मेथी डाली है। ये तेल बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे, इस तेल को हम पराठे या दाल वगैरह फ्राई करने में यूज़ कर सकते हैं। तो अब ये सब्जी हम अपने बर्तन में दूसरे में निकाल लेते हैं, जिससे कि हम अपना आगे का प्रोसेस शुरू कर सकें। अब इसके साथ हमने बनाने हैं पराठे, तो पराठे भी बना लेंगे। ये सब्जी हम इस तरह से इसमें से निकाल लेते हैं और बचे हुए तेल को भी हम यूज़ कर लेंगे। तो ये लीजिए सब्जी हमारी बिल्कुल सुंदर सी बनके तैयार हो गई है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है सब्जी से। आप इस सब्जी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम बनाते हैं पराठों के लिए आटा। तो यहाँ पर मैंने दो कप ले लिया है गेहूं का आटा। आप चाहें तो इसमें आटे में थोड़ा सा मैदा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं आटे में ही बना रही हूँ। थोड़ा सा नमक डालेंगे, एक चम्मच इसमें देसी घी डालेंगे और उसके ऊपर हम डालेंगे इसमें अजवाइन। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच पिघला हुआ देसी घी डाल दिया है, जिससे पराठे हमारे बहुत खस्ता और बहुत अच्छे बनेंगे। यहाँ पर अजवाइन डाल दिया है हाथों से मल के। अजवाइन डालने से पराठों का टेस्ट बहुत अच्छा आता है और जल्दी ये ख़राब नहीं होते हैं। और इस तरह से पहले सूखी चीज़ों को हम मिला लेंगे, उसके बाद इसमें पानी डाल के हम एक अच्छा सा डो बना करके तैयार करेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। डालने के साथ हम इसमें और यहीं पर मैं एक चीज़ इसमें ऐड करूँगी, हरा धनिया। तो अगर आप पसंद करते हैं तो यहाँ पर आप थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर लें, जिससे ये पराठों का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है और बहुत ही फ्लेवर इसका चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर हरा धनिया डालने के बाद हमने पराठे देखिए आटा इसका लगा करके तैयार कर लिया है। ये आटे को हम थोड़ी देर के लिए इस तरह से मसल करके और सेट होने के लिए थोड़ी देर के लिए हम छोड़ देंगे। आटे को कभी भी आटा लगाने के बाद उसको पाँच दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दें। तो यहाँ हमारा आटा भी रेडी हो गया है। मैंने सूखा आटा भी ले लिया है इसमें थोड़ा सा।
और यहाँ पर हमने देसी घी ले लिया है, आप चाहे तो तेल का यूज़ भी कर सकते हैं। और अब हम पराठा बनाते हैं। तो आटे में से आप जितना बड़ा मोटा आपको पराठा बनाना है उस हिसाब से आप आटा निकाल लें। इस तरह से लोई बनाएं, पेड़ा बनाएं और सूखा आटा लगा करके इस तरह से आप पहले इसको थोड़ा सा हाथों से ही बड़ा कर लें। इस तरह से बड़ा करने के बाद अब हम इसको बेलेंगे। पहले रोटी की शेप में हम बड़ा सा एक पतली सी रोटी इसकी बना करके तैयार कर लेंगे। तो आप देख रहे हैं रोटी हमने बना ली है इस तरह से, बड़ी सी थोड़ा बड़ा सा ही बनाएं। अब हम इसके बीच में लगाएंगे ये घी, घी या तेल आपने जो भी लिया है इसके बीच में लगाएं ताकि जब हम इसका ट्रायंगल बनाएं तो ये चिपके नहीं। इस तरह से करने के बाद इसके ऊपर से भी इस तरह से मैं घी लगा देती हूँ हाथ से ही थोड़ा सा, और फिर इसको हम एक फोल्ड इस तरह से दे देंगे। देखिए बन गया ना बिल्कुल ट्रायंगल की शेप में। और अब हम इसको सूखे आटे में लपेटेंगे और इसका पराठा बनाना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए कितना अच्छा शेप इसका आया है। और अब हम इसको आटे में हल्का सा लगा लेंगे आटा और फिर इसका हम पराठा बनाएंगे। और आप इसकी शेप का थोड़ा ध्यान दें, अच्छे से हल्के हाथों से इसको घुमा घुमा के बेलें और हाथ से पराठे को थोड़ा इस तरह से बदलते रहें ताकि इसकी शेप अच्छी बन करके आए। और हल्के हाथ से ही बनाएं, बहुत ज़्यादा दबा करके पराठे को ना बेलें, नहीं तो इसकी शेप भी ख़राब हो जाएगी और पराठा आपका अंदर से अच्छे से सिक नहीं पाएगा। तो ये देखिए पराठा हमने बेल करके तैयार कर लिया है। कितनी अच्छी इस पराठे की शेप भी आई है और थिकनेस भी इसकी ठीक है। और ये लीजिए तैयार है। अब हम इसको सेकने के प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने गैस पे देखिए तवा भी रख लिया है और तवे को गर्म हो जाने के बाद इस पर हम अपना ये पराठा डाल देंगे। और पराठा जब तक कि निचली सतह पर अच्छे से सिक ना जाए उसको एक तरह से अच्छे से सिकने दें और फिर उसके बाद हम ऊपर से पराठे को इस तरह से थोड़ा सा हिला के देख लेंगे। और देसी घी एक तरफ लगा लेंगे पहले, घी या तेल आप जो भी लगाना चाहें। लगाने के बाद अब हम इसको पलट करके दूसरी तरफ से भी घी लगा करके अच्छे से पराठा अपना ब्राउन चित्ती आने तक हम इसको सेक करके तैयार करेंगे। आप देख रहे हैं पराठा हमारा अच्छे से सिक रहा है दोनों तरफ से। और इस तरह से स्पैचुला से हम पराठे को देखिए फूल भी रहा है अच्छे से। और क्योंकि हमने इसके बीच में तेल लगाया है तो ये बिल्कुल चिपका नहीं है अंदर से। और पराठा हमारा दोनों तरफ से अच्छे से सिक करके तैयार हो गया है। आप देख रहे हैं कितना अच्छा कलर भी पराठे का आ गया है। तो ये लीजिए इस तरह से हमने अपने सारे पराठे बना लेने हैं और ये ट्रायंगल पराठा हमारा बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए देखते हैं। उसके बाद हम इस पराठे इसी तरह से सारे पराठे अपने बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए हमारे सारे पराठे बन गए हैं और आलू की सब्जी हमने पहले ही बना ली थी। तो लीजिए बिल्कुल तैयार है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है ये, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप कभी नाश्ते में बना सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन के लिए बना सकते हैं या कहीं बाहर जा रहे हैं तो अपने सफ़र के लिए भी खाना के रूप में बना करके ले जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी तो मेरी वीडियो के नीचे like का बटन जरूर क्लिक करना, फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर में ज़रूर शेयर करना। जल्दी ही मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।